नाम दुआ सलाम मैं हूँ डॉक्टर लोकेश बाली स्वागत करता हूँ आप सभी का पैरे साथियो वाट इस जियार्यफ जियार्यफ क्या है इस टॉपिक पर बात करेंगे इसके अलावा हम बात करेंगे क्या निकेडमी पर ऐसा क्या आया है जिससे बहुत बड़ा हंगामा ह हो गया है कैसे net jrf की तयारी की जाती है क्या योगता होने वाली है क्या आपका reservation का criteria क्या होने वाला है exam का pattern क्या होने वाला है medium of क्या होने वाला है किस प्रकार के medium आते हैं किस medium में exam लगती है ऐसे जो age limit है वो क्या होने वाली है ऐसे तमाम पहलू पर तमाम चीजों पर आज के इस सेशन में मैं आप लोगों से बात करूँगा यानि कि JRF करने के लिए आपको क्या क्या करना चाहिए और NET और JRF में क्या अंतर होता है क्या आपको NET करना चाहिए या NET की परिक्षा देनी चाहिए या आपको सीधे JRF की परिक्षा देनी चाहिए तो आज इन दोनों चीजों का अंतर भी आज के इस सेशन में हम लोग समझने की कौसिस करेंगे तो जितने भी दोस्त हैं जल्दी जल्दी से जुड़ जाईए वाट इजे JRF यानि जूनियर रिसर्स फेलोशिप क्या है क्या है साथियो जूनियर रिसर्स फेलोशिप और आज कल देखा गया है आज मैं ये वीडियो बना रहा हूं साथियो 2022 में और आज के दोर में देखा गया है कि इस्टूडेंट्स जो है गाउ में छोटे छोटे कस्वो में जैसे जैसे अवरनेस पहलती जा रही है यानि जैसे जैसे आप लोगों को जानकारी मिलती जा रही है वैसे वैसे JRF की तरफ रुख इस्टूडेंट्स का होने लगा है ऐसा क्या कारण है कि JRF की एगजाम को लगबग 9-10 लाख लोग एगजाम देते हैं हर 6 मेने अब पूरे भारत वर्स मेंसे ऐसी JRF की जो एगजाम है उसको लेकर इतना तगड़ा क्रेज क्यों है कि भाई 9-10 लाख लोग इसकी एगजाम हर 6 मेने में देते हैं क्या कारण है इसकी popularity भढ़ने का आज के session में मैं आप लोगों से बात करूँगा और वो महत्पुन मुद्दा क्या है इस चीज को पहले समझे चलिए विबिन पहलों पर चर्चा करते वे एक एक चीजों को आग लेकर आगे बढ़ने JRF का full form होता है junior research fellowship यानि की fellowship का मतलब पैसा तो आज के दोर पर देखा जाए तो तक्रीबन सात्यों 35,000 से लेकर 40,000 रुपए तक की fellowship आपको मिला है अम मैंने बीच में 35 से 40 क्यों बोला है क्योंकि हर state की अलग-अलग contingency contingency एक होते है लेकिन HRA में अंतर होता है इसलिए सात्यो आ गई है हलो रिना गुडिवनिंग ओके डॉक्टर भानू सतीस जितने भी साथ दोस्त आगे हैं वो सभी को मेरा गुडिवनिंग नमस्कार आ जाए तो आज हम ज्यारेप को समझेंगे तो सबसे पहले नेट या ज्यारेप एक्जाम की तैयारी कैसे करते हैं इस चीज को सम तो आप लोगों को सबसे पहले साथ यो PG करने के दोरान चाय आपने MA किया हो चाय आपने MSC किया हो चाय आपने MCOM किया हो या आपने कोई भी PG कोर्स किया हो या फिर आपने MAD किया हो जीहां साथ हो या फिर आपने MAD किया हो किसी भी PG कोर्स के मैं आपकी जो परसंटेज होन चाहिए सामान वरग की सामान वरग की परसंटेज 55 होनी चाहिए और साथियो जो ST, SC, O, B, C, N, C यानि नॉन क्रेमिलियर इनकी साथियो 50% होने की ये नूनतम रिक्वार्मेंट इतना तो यहां पर साथियो होना ही चाहिए जैसकी सातियों यहां पर लिखा हुआ है यहांपर उसकी qualification यहांपर यह होनी होनी चाहिए एक चीज मैं आपको प्रारंब में ही express कर देना चाहता हूं प्रार्म में इस्पेस्ट ये करने चाहता हूँ कि NET और JRF इनकी कोई अलग-अलग एक्जाम नहीं लगती, इन दोनों की एक्जाम एक ही लगती है, आगे इसके विवरन को और अच्छी तरीके से हम लोग समझ लेंगे, नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी ऐसे त पात कर लेते, नेट एक्जाम में फीस कितनी लगती, देखो यह इस वीडियो में, मैं step by step बढहँ हूँ, आए अब हम जान लेते हैं, नेट एक्जाम में फीस कितनी सातियों लगती, जब भी हम फोरम बहते हैं, ये लेटिक्ट आंकड़ा हैं साथ, अगर आप सामान समय हजार रुपए की फीस पे करनी पड़ेगी अगर आप EWS और OBC जुन में नॉन क्रेमिलियर हैं तो आपको सात्यों 500 रुपए फीस बढ़नी पड़ेगी और STSC PWD हैं तो आपको सात्यों 250 रुपए की फीस जब भी हम net JRF का फॉरम भरेंगे तब इतनी फीस हमारी लगे यानि JRF का फॉरम भरते समय यह फीस सात्यों हमारी लगेगी यह ओफिसली डेटा है जो मैं आपके सामने लेकर आए अब हम बात कर लेते सात्यों exam का pattern क्या है क्या है exam का pattern लेकिन exam के pattern पर आगे बढ़ने से पूर मैं आपको बता दो कि अनकेडमी पर इस समय वर्तमान में लॉकेस 11 रैफल कॉर्ड लगाने से 20% का discount आपको मिल जाएगा और अगर आप मेरी free class में जुड़ना चाते हैं तो रोज सात्यों सुबह के 10 a.m. आप मेरी free class age में जुड़ सकते हैं इनको special class कहते हैं यानि free class कहते हैं इन में आप सात्यों जुड़ सकते हैं रोज 10 बजे आनिक एड़िमी पर मेरी free class होती है लॉकेस कुमार मेना के नाम से मुझे सर्च करके मुझे वाँ पर आप follow कर लीजेगा आए अब हम pattern की बात करते हैं तो आपको पता है सात्यों 50 question paper 1 में और 100 question सात्यों paper 2 में आते हैं यह सामान paper होता है इसमें 10 unit होते हैं यह आपका subject का होता है और 3 गंटे का सात्यों paper होता है net और jrf का एक ही paper होता है तो यह सारी चीज़े दोनों पर apply होने वाले हैं आए अब हम जान लेते हैं net exam medium of question paper क्या आपके medium of question paper क्या होने वाले हैं किस medium में आपका question paper आएगा प्यारे सात्यों लिख रखाएदा medium of question paper यहां पर Hindi और English में सात्यों आने वाले हैं यानि केवल Hindi और English में यह paper आपको देखने को मिले हैं कि Hindi और English में आप दोनों ही language में इस exam को दे सकते हो और उस समय एक साथ भी दोनों language को देख सकते हो जैसे बहुत से लोग कहेंगे सर अपने Hindi भर दिया लेकिन Hindi समझ नहीं है तो इंग्लिस देखेंगे तो वहाँ पर आपको language change करने का option मिलता है और जिन लोगों ने English भरतिया हो हिंदी को भी देख सकते हो और एक्जाम का जो दी जाएगे उस समय आपको medium चुनने के आजादी नहीं है आपको direct इन ही दो एक्जाम इन ही दो तरीके से एक्जाम का pattern देखने को मिलेगा ध्यान रहे अनकेडमी पर रोज free class होती है मेरी सुबह के 10 बजे लोकेस 11 कौड लगाकर unlock कर लीजे सारी classes कौड है साती हो लोकेस 11 इस कौड को लगाने से आपकी सबी classes unlock हो जाएंगी ध्यान रहे लोकेस 11 की बीच में कोई प्रकार का gap नहीं अब हम बात कर लेते हैं जे आरेफ की age limit क्या है क्या है age limit हाँ सबसे पहले बात assistant professor अर्थात net net के लिए किसी प्रकार की age limit नहीं है अगर आप 60 साल के हैं 55 साल के 90 साल के हैं तब भी साती हो यहाँ पर आप exam दे सकते हो लेकिन यहाँ पर हम बात करेंगे साती हो जे आरेफ के लिए जे आरेफ की बात करेंगे साती हो तो यहाँ पर आपकी जो age होनी चाहिए साती हो वह रहते हैं अब मैं बहुत बड़ा confusion आपके मन में यहाँ पर ले आता हूं. ए, relaxation of up to 5 years is provide to be candidate, candidate कौन कौन से है, OBC, इनको 5 साल की छूट मिलेगी, इसके अलावा ST, SC, PW, third gender, and two women applicants, ये सबसे महटपूर्ण बात है, जो मैं आपको बताना चारा है, ये जो age का criteria है, सामान वर्ग, male के लिए, 31 साल सामान वर्ग, male के लिए है, जबकि सामान वर्ग, female, क्या क्या है साथ हूँ, 31 प्लस 5 बराबर 36, यानि 36 साल की age तक सामान वर्ग की female भी, JRF की exam दे सकती, repeat कर रहा हूँ, आपके सामने, officially data यहां पर लिख रखा है, आप इनको साथ ही हो, एक बार पढ़ सकते हैं, ओके, clear, आईए, अब मैं आगे की बहुत सारी detail बताने से पूर्व, एक बार मैं आपको बता दूँ कि हमारे यहां पर क्या discount का offer चल रहा है, लोके सिलिवन कॉर्ड लगाने से 18 जुलाई से लेकर 22 जुलाई तक आपको 20% का discount देखने को मिल जाएगा, आईए, अब हम बात करते हैं साथ्यों, reservation criteria क्या होने वाला, आपको किस reservation के तहट इस exam को भरना, देखो, अब reservation का थोड़ा system अलग हो किया है, अब क्या है साथ्यों, ST, पहले ST को मिला करता था, SC और OBC, तीन category को reservation मिला करता था, लेकिन साथ्यों आप सामान वर्थ के अंतरगत, सामान वर्थ के रच्चर EWS, आर्थिक आधार पर भी 10% का reservation यहाँ पर दे दिया, अब समझ लीजिए, जिन लोगों को reservation का पता नहीं है, कि केंदर सरकार में क्या reservation मिलता है, ताकि आप लोगों को पता लग जाए, देखो, 15% reservation मिलेगा, 15% reservation के S आती हो, SC को मिलेगा, 7.5% जो reservation का criteria है, यह साती हो, यानि जितनी seat आती है, उनमें के 7.5% seat ST की होती है, 15% साम उसकी होती है, SC, एक होता सात्यों 27% होती है, OBC की, अब आपके मन में एक ख्याल आ रहा होगा, 27% seat OBC की, और आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा, कि सबसे ज़्यादा seat OBC को, ऐसा नहीं है, क्योंकि OBC के अंतरगत बहुत सारी काश्ट आती है, और 27% के मुकाबले यहाँ पर संख्या जादा है, यहाँ पर सात्यों संख्या जादा है, अब दूसरा है सात्यों EWS, यहाँ पर सात्यों क्या है, EWS में क्या है, आपको 10% का reservation मिला हुआ है, अगर मैं आपको जनसंख्या के आधार पर reservation बताऊं कि किसको सरवादिक मिला है तो आपकी नजर तो डायरेक्ट 27% पर जा रही होगी लेकिन ऐसा विल्कुल भी नहीं जो सबसे अधिक reservation मिला है ये मिला है 10% EWS क्योंकि 27% OBC के मुकाबले EWS category में आए हुए लोगों की संख्या कम है इसलिए सातियों अगर देखा जाए आकड़ों के हिसाब से तो 10% अधिक reservation है अधिक का मतलब क्यों है ये समझा रहा हूँ देखो अगर आप सामान वर्ग के छात्र हैं और आप confused हैं कि मुझे EWS में forum लगाना चाहिए या फिर आपको सामान वर्ग में forum लगाना चाहिए अगर के पास certificate है तो मेरी सलाह ये रहेगी कि आप EWS से forum apply कि इससे क्या है साथियों इसमें ज्यादा चांस है कि आपका selection हो जाए अगर आप सामान वर्ग से हैं सामान वर्ग से हैं तो EWS category से आप apply तो बहुत से student रहते हैं कहते हैं कि सर सामान वर्ग से करें या EWS से करें हमार पास लगातार comments आते हैं तो मेरी सलाह ये है कि एक बार थोड़ा सा उस समय seats को भी देख लो और हो सके तो एक बार सब चीजों का calculation लगा कर आपको EWS की तरफ जाना चाहिए इसमें थोड़ा इसी संभावनाए जादा हो जाते हैं यह आपको साती हो यहां पर यह reservation का criteria आपको reference दूँगा अगर वो इसकी इस category में आते हैं तो भाई फायदा मिल रहा है तो फायदा उठाना चाहिए अब रही साथियों नकारात्मक marking अगर आप PhD करना चाहते हैं best topic, best proposal, best research, interview अगर आप इनके बारे में help चाहते हैं तो मैं आपकी direct help कर दूँगा referral code आपको lockis 11 लगाना पड़े यह telegram channel के मायदम से आप मुझसे संपर्क बना सकते हो तो यह academic app है download कर लिजिए उसके बाद में mobile number डालना है phone number डालना है यह पहले दिन का process है केवल और उसके बाद में आपको proceed to paper किलिक करना है यहाँ पर सातियों आपको बतला दू net select करना है subject सेलेट करना है get subscription पर किलिक करना है जैसे get subscription किलिक करोगे बीच मुझे follow कर ले न डॉक्टर लोकिस कुमार मेना के नाम से और वहाँ पर सातियों आपको paper 1 और paper 2 दोनों पढ़ाये जाए हम आपको पूरा paper 1 plus paper 2 दोनों live class होंगी सभी सारे class के notes मिलेंगे सारे class के mock test होंगे यह सब चीज़े आपको लोकिस 11 क्यारी करवाते हैं तो आप रैफ्रल कॉर्ड लगा लेना प्लस की class join कर लेना iconic थोड़ा additional है जिसमें आपको personal coach कुछ additional चीज़े मिलेंगी प्लस में आपको paper 1 complete करवाते हैं हम लोग paper 2 complete करवाते हैं यह दोनों की live class होंगी इन दोनों की notes मिलेंगे आपको हमारे हाथ से लिखे हुए और इसके लावा mock test और सारी चीज़ें आपको test series बगर देखें ओके गाइस thank you so much lock a silver card आपको यहां लगा कर एपलाई करने उसके ब